ग्याहू के भोसे को एस्टeilाइज करने के लिए सबसे पहल्य प ये इस से निकाल करने ाे अद्स क्या shilts जबालने वाला deaf करने दो में इसको रखने के बाद के लेखने कि इसमें तब तक रखते हैं जब तक कि उपर से इसमें हल्का सा भाफ नहीं आने लगें भाफ आने के बाद इसको हम निकाल करके इस तरह से फर्स पर फैला देते हैं और उसके बाद पेकेजिन करते हैं हैं, आम जैसे इस में यह तुरंद निकाला हुआ हम तुरंद निकाला हुआ है अर यह मुझ दिर पहले का निकाला होँ इसमें मौश्र भी घुचते हैं, देख सकते हैं वाश्र देखिया है इसमें पगड़ने के बाद यह देखिए मुठी नहीं बना रहा है यह तैसे गिर जा रहा है और हाथ में हलका सा पानी का फिल्म बन रहा है तो यह देखिए तो इस तरह से दुदिया मस्रू और और उस्टर मस्रू को बनाने के लिए करते हैं जो टोगरी में रखा हुआ है इस टोगरी में इस छोटे वाले टब में भीगा करके बड़े वाले टब में रखे फिर इससे निकाल करके सारा इसमें रख करके उस बड़े वाले पतीला में रख देते हैं उबालने के लिए जब उबल जाता है उसमें उपर से जब भ प्रत्राइब हो गया है और उसको हम यहां फर्स पर इस तरह से फैला देते हैं और उसके बाद बैग में पैकेजिंग कर लेते हैं यही है दूदिया और ओश्टर मस्रूम को कमपोस्ट को और सब्सक्राइब करने गजाए यह हो गया है यह हो गया है यह हो गया है देखिए इसमें पकड़ेंगे जब हम इसको पकड़िए इसको जब पकड़ते हैं हम तो देखिए पकड़ने के बाद इसमें यह पूरा बिखर जाता है मुठी नहीं बनाता है हाथ में हलका सा पानी का फिल्म लगेगा तो इस तरह से जब समझ आएं कि हाँ इसमें मौस्टर भी सही मात्रा में है अब यह प्रेकेजिंग के लाइक हो गया यह बूसा जितना है इसका इतना पर आप पैकिंग कर सकते हैं इसमें सही मात्रा में